So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, आज के वीडियो में बात करने वाला हूं वैसे स्टूडेंट के लिए जो भी स्टूडेंट डिप्लोमा होल्डर स्टूडेंट हैं फाइनल ईयर का, या तो आप बीटेक फाइनल ईयर का स्टूडेंट्स हो, तो आप लोग के लिए एक notification आउट हो चुका है जो कि SSC JE का जूनियर इंजीनियर्स के लिए। तो जो भी स्टूडेंट सिविल ब्रांच से हैं या मैकेनिकल हो या इलेक्ट्रिकल हो, तो वो सब के लिए notification आउट हो चुका है जूनियर इंजीनियर्स के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, सारा इन्फॉर्मेशन आपको दे दूंगा, जैसे एप्लीकेशन फॉर्म से लेकर आप लोगों का कौन कौन सा डिपार्टमेंट्स में कितना सीट्स वगैरह है, सारा ए टू जेड आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह से आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहता है जॉब रिलेटेड। ओके, तो सबसे पहले तो इसका एप्लीकेशन फॉर्म का मैं बता देता हूं कि कब इसका लास्ट डेट वगैरह है। तो देख सकते हो junior engineer civil engineering mechanical electrical examination 2024। Okay, यानी कि सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल ब्रांच वालों के लिए है। Date for submission of online application यानी कि कब से है, तो देख सकते हो 28 मार्च से स्टार्ट हुआ है और 18 अप्रैल तक आप लोग का चलेगा। इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। Okay, last date and time receipt of online application यानी लास्ट डेट कब है, 18/4/2024 11 बजे तक का है। उसके बाद last date time of making online fee payment, payments के लिए आपको 19 तारीख तक दिया गया है, 19 अप्रैल तक। उसके बाद करेक्शन वगैरह अगर कुछ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते हो तो कुछ गलत हो जाता है तो करेक्शन कर सकते हो। 22 तारीख को ओपन होगा, 23 तारीख तक चलेगा। ओके, उसके बाद tentative schedule of computer based जो एग्जामिनेशन होगा पेपर वन का, वो 4/6/2024 से लेकर 6/6/2024 तक आपको चलेगा। वही टेंटेटिव शेड्यूल देख सकते हो पेपर टू के लिए आगे notification दे दिया जाएगा, जैसे ही देगा मैं आपको सबसे पहले बता दूंगा। और अगर कोई चीज़ें फॉर्म फिलअप करते टाइम कुछ एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी दिक्कत होती है तो यहाँ पर दिए गए नंबर पर आप कॉल करके पूछ सकते हो। ओके, अब मैं बात कर लेता हूँ कौन कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, पोस्टेड क्या है और इसका एज लिमिट क्या रहने वाला है। तो जैसे कि देख सकते हो friends, border road organisation जी जो कि सिविल के लिए है, सी का मतलब सिविल, और यहाँ पर देख सकते हो जे ई एम हो गया यानी कि इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल। तो ये सारा चीज़ें है, जैसे कि सिविल इंजीनियरिंग के लिए क्या एज लिमिट है तो अप टू थर्टी ईयर हो गया जो कि बॉर्डर बी आर ओ के लिए। उसी तरह से सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल के लिए यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो बॉर्डर मिनिस्ट्री ऑफ शक्ति के लिए जे सी से हो गया सिविल जो कि अप टू थर्टी ईयर। तो सारा का जो एज लिमिट है थर्टी थर्टी है, थर्टी टू है, इसी तरह से रहने वाला है। सेंट्रल वाटर पावर रिसर्च देख सकते हो, सारा जॉब प्रोफाइल यहाँ पर बता दिया गया है। ओके, तो जो भी स्टूडेंट का एलिजिबिलिटी है तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, जो कि फाइनल ईयर वाले जो भी स्टूडेंट्स हो सभी भर सकते हैं। यानी एक अगस्त तक आप लोग का रिजल्ट आ जाना चाहिए फाइनल, तभी आप वैलिड रहोगे, अन्यथा आपका रिजल्ट भी हो जाएगा तो आपको आगे का जो प्रोसेस होता है वो नहीं होने देंगे। ओके, जैसे कि यहाँ पर सारा चीज़ दिया हुआ है कि जी सी माने हो गया जूनियर इंजीनियर सिविल, एम का हो गया जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल, ये सारी चीज़ें आपको फुल फॉर्म दिया हुआ है। अब मैं बता देता हूँ वैकेंसीज के बारे में कि कौन कौन सा डिपार्टमेंट्स में क्या सीट रहने वाला है कैटेगरी बाय। ओके, तो यहाँ पर ध्यानपूर्वक देखना, जैसे कि बॉर्डर यहाँ पर देख सकते हो border road organisation male candidate के लिए ओनली फोर आता है। जैसे कि जी सी सिविल वालों के लिए देख सकते हो, एस सी कैटेगरी वालों के लिए सेवेंटी सिक्स है, एस टी वालों के थर्टी सिक्स है, ओबीसी वालों के वन थर्टी सिक्स है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से जो भी स्टूडेंट बिलोंग करते हैं उनके लिए फोर्टी एट है, यू आर के लिए वन फोर्टी टू है, यानी टोटल एक सौ बयालीस आपको यू आर के लिए है। टोटल आपको सारे मिला दिया जाए तो चार सौ अड़तीस सीट आपको सिविल वालों के लिए है। वही फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो border road organisation for male candidate, जो स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हैं और मैकेनिकल से हो, तो यहाँ पर टोटल देख सकते हो थर्टी सेवन आपको सीट मिल जाएंगे। उसी तरह से यहाँ पर देख सकते हो ब्रह्मपुत्रा बोर्ड मिनिस्ट्री जल शक्ति के लिए सिविल के लिए कितना है, दो सीटें हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन के लिए देख सकते हो बारह सीटें हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन जो सिविल इंजीनियर है उसके लिए एक सौ बीस सीट है। तो ज़्यादातर जो सिविल इंजीनियर हैं उसके लिए काफ़ी बहुत ज़्यादा सीट से दिखाई दे रहे हैं। वही इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए काफ़ी कम है। जैसे कि देख सकते हो central public work department JE civil वालों के लिए दो सौ सत्रह सीट है। वही देख सकते हो इलेक्ट्रिकल वालों का दो सीटें हैं। तो इस तरह से आप लोग का हर एक डिपार्टमेंट्स में इतना इतना सीट है। तो टोटल आपको मैंने बता दिया कि इतना आपको सीट्स रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो ब्रांच बाय डिसेबिलिटी वगैरह के लिए यहाँ पर दिया हुआ है। आगे मैं अब देखता हूँ चीज़ें कि आप लोग का कब से ऑनलाइन चीज़ें होगा, तो इसमें क्या सिटीजन वगैरह देख सकते हो। जैसे कि जो स्टूडेंट इंडिया के हैं, नेपाल के हैं, भूटान के हैं, तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा रहा है कि जो कैटेगरी बाय आपको दिया हुआ है एज रिलैक्सेशन, तो यहाँ पर देख सकते हो अगर एस सी एस टी वालों है तो फाइव ईयर मिलेगा, ओ बी सी के वालों के थ्री ईयर मिलेगा। वही पी डब्ल्यू डी के अनरिजर्व या ई डब्ल्यू एस के स्टूडेंट हो तो टेन ईयर मिलेगा, पी डब्ल्यू के लिए ओ बी सी के लिए थर्टीन ईयर मिलेगा। तो ये सारा चीज़ें हैं। आगे जो इम्पोर्टेंस है वो मैं बता देता हूँ क्योंकि इसमें तो बहुत चीज़ें हैं। ओके, यहाँ पर कुछ नोटिफिकेशन आता है मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि how to apply online fee वगैरह के लिए दिया हुआ है। और आपको मैं बता देता हूँ कि एप्लीकेशन फॉर्म जो फिलअप करोगे तो उसमें आपको हंड्रेड रुपये लगेंगे अगर आप ओबीसी या जनरल वाले कैंडिडेट्स हो उसके लिए। अगर आप फीमेल्स हो या आप S S C S T category से बिलोंग करते हो तो आपको कोई फी नहीं देनी होगी। ओके, केवल आप फॉर्म फिलअप कर दो। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो फी पेबल हंड्रेड रुपीज़। ओके, तो हंड्रेड रुपीज़ आपको लगेंगे। उसके बाद आगे मैं देखता हूँ कोई notification वगैरह चीज़ें हैं तो, और यहाँ पर सेंट्रल आपको सेंट्रल कोड एग्जामिनेशन का दिया हुआ है कि कहाँ पर आपको एग्जामिनेशन वगैरह होगा, जैसे भागलपुर, दरभंगा, बिहार के हो तो मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, ये सब, झांसी, कानपुर, लखनऊ, ये सब में आपको जो कि एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह जाएगा। और देखता हूँ नीचे में क्या चीज़ें हैं। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो सब्जेक्ट बाय आपको सारा चीज़ें कंप्यूटर बेस्ड जो पेपर होगा, पेपर वन में कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, जिसमें कि आप देख सकते हो पैटर्न, exam pattern क्या है। तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग वगैरह रहेगा, तो 50 बाय 50 यानी कि number of question minimum marks आपको यहाँ पर दिया हुआ है। टू ईयर टू आवर का आपको टाइम मिलेगा, टू आवर एंड फोर्टी मिनट्स में ओके आपको बनाने होंगे ये सारा चीज़ है। फिर आपको पेपर टू होगा कंप्यूटर बेस्ड जो कि एग्जामिनेशन होंगे, उसमें आपको हंड्रेड मार्क्स का होगा, जो कि हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, थ्री मार्क्स का रहेगा, यानी तीन सौ टोटल हो गया। ओके, यहाँ पर आपको इसी में आप देख सकते हो पार्ट ए हो गया और पार्ट बी हो गया। पार्ट बी में आपको जनरल इंजीनियरिंग का आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे कि इलेक्ट्रिकल हो या मैकेनिकल हो या सिविल हो, उसमें आपको हंड्रेड बाय हंड्रेड है। ओके, तो कुछ इस तरह से आपको exam pattern रहने वाला है। और मैं बात कर लेता हूँ आगे चीज़ें कि क्या सब है। जैसे कि यहाँ पर सारा चीज़ें बताया गया है कि आपको जो सिलेबस वगैरह है कौन कौन सा सब्जेक्ट से कौन कौन सा आपको सब टॉपिक्स पे पूछे जाएंगे क्वेश्चन यहाँ पर है। आपको इस notification को मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप देख सकते हो सारा चीज़ें। ओके, और इसमें कुछ रहता है तो मैं बताने की कोशिश करता हूँ। तो आगे मैं लेकर चलता हूँ फटाफट से। यहाँ पर आपको डिपार्टमेंट्स का लिखा हुआ है चीज़ें। ओके, और इसका मैं बता दूं कि आपको पेमेंट वगैरह वही फिफ्टी थाउजेंड या फिफ्टी फाइव थाउजेंड के करीब आपको स्टार्टिंग पेमेंट्स रहता है, यानी कि आपको वही पचास से पचपन हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। ओके, और आगे मैं देख लेता हूँ जैसे कि सबका फॉर्म फिलअप है, जो भी स्टूडेंट्स फॉर्म फिलअप करेंगे, कोई का ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स रहेंगे तो क्या क्या चीज़ें एलिजिबिलिटी रहेगा, ये सारा चीज़ें जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किए होंगे तो सारा चीज़ें आपको उसमें बता दिए गए हैं। ओके, तो और भी कोई चीज़ें आपको पूछना है तो कमेंट्स में पूछ लो, ये सारा चीज़ें बहुत है, तो इसमें मैं तो जो इम्पोर्टेंस था वो मैं सारा चीज़ें डिटेल्स कर दिया हूँ। ओके, तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलते हैं, thank you so much friends.